हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ बहुत ही खुबसूरत पैटन से एर करने जा रही हूँ इस पैटन को आप अल प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं बनके दिखे बहुत ही खुबसूरत हमारा ये पैटन आया है ये दिखे दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल क सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजे न्यू वीडियो की नोट्पीकेशन के लिए बेलाईकन दबाना न भूलें वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाईक करना न भूलें अब हम पना पैटन स्टार्ड करते हैं तो देखे बॉर्डर कम्प्लीट होने के बाद फ्रंट से पैटन की फर्स्ट रो में देखे पहला फंदा उतार लेंगे ये पहला फंदा उतार लेना है अब देखें नेश्ट एक दो तीन तीन फंदे सीधे एक फंदा हम बिन बुने उतारेंगे इन्हीं चार फंदों का प्रोसिस हमने आगे रिपीट करना है देखे एक दो तीन तीन फंदे सीधे एक फंदा बिन बुने उतारेंगे फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे एक दो तीन फिर एक फंदा बिन बुने उतारेंगे, फिर last के देखे, ये तीन फंदे सीधे आजाएंगे, एक, दो, तीन, last वाला फंदा भी सीधा आजाएगा, तो देखे ए front side से हमारी pattern की first row complete हो गई, हमारे project के हिसाब से हमारे first row में जितने भी फंदे होंगे, हमने यही process repeat करना है, अब देखे रोंग side से second row, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, अब देखे फ्रंट side के दरब से जो फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, रोंग side से देखे तीन फंदे सीधे आगे, धागा अपनी side, अब देखे नेस्ट फंदा हमने जो बिना बुने उत सारता front side से, ये wrong side से उल्टा आएगा, इसको हम उल्टा बुनके उतारेंगे, यही process हमने आगे repeat करना है, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी side, अब देखे जो बिना बुना फंदा है, इसको हम उल्टा बुनके उतारेंग धागा अपनी side, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब next same process repeat होगा, तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, last में देखे, तीन फंदे सीधे आजाएंगे, last वाला फंदा उल्टा बुन लेंगे, तो देखे, wrong side से हमारी pattern की second row complete होगे, अब देखे, front side से pattern की third row, अब third row में देखे, पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतारने के बाद देखे, अब हमारा ये pattern repeat and shift होगा, तो देखे, एक फंदा सीधा, एक फंदा सीधा आएगा, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, इस तरीके से देखे, फिर next हमन तीन फंदे सीधे बुने, एक, दो, तीन, फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, next हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, फिर एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, और दे तो देखे ये फ्रंट साइड से हमारी पैटन की थार्ड रो कम्प्लीट हो गई, आप देखे रॉंग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखे पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, एक फंदा सीधा आएगा इस टार्डिंग में, धागा अपनी स अब देखे नेस्ट फंदा जो बिना बुना है इसको हम उल्टा बुनेंगे इस तरीके से धागा पीछे तीन फंदे सीधे एक दो तीन धागा अपनी साइड अब देखे जो बिना बुना फंदा है इसको हम उल्टा बुनके उतारेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे ती फंदे सीधे आ जाएंगे एक दो तीन धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा भुनके उतारेंगे यह देखे एक फंदा उल्टा भुना धागा पीछे लास्ट में एक फंदा सीधा आएगा धागा अपनी साइड करेंगे और यह वाला फंदा जो लास्ट वाला फंदा है इसको हम उल्टा बुनेंगे, तो देखे, wrong side से हमारी pattern की 4th row complete हो गई, अब देखे, front side से 5th row, 5th row में हमारा pattern repeat होगा, 5th row को हम 1st row की तरह बुनते हुए complete करेंगे, इनहीं 4 सलायों के pattern को हमने बार बार repeat करते जाना है, और बनके देखे, हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाएगा, यह देखे, बहुती सुंदर, बहुती आसान pattern है, आप इसे all project में apply कर सकते हैं, दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो किरपया लाइक करें, share करें, comment करें, और आप हमारे चैनल में नहीं हैं तो please subscribe करना न भूले, thank you इस दो आई न हो भांगा गाँ है, जा से वी हैं आ न, हैं आया हैं झाले, बहुती सुंदर, इस जा है जदोरा न, इस दो आने, दोआ हैंky दोगए很गए है, यह उनन crying, हैंकर दोग्रा थ्ष्ड़ आएपे।